अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम अलग अंदाज में होली इस पाठ का अगले हिस्से का स्पष्टीकरण देखेंगे। रंगों का यह खेल काफ़ी देर तक चलता रहा। जब सारे थक गए तो वृद्ध आश्रम के छोटे से पार्क में बैठ गए। थोड़ी देर सुस्ताने के उपरांत सबने भोजन किया। भोजन कहते हैं खाने को। भोजन के बाद बुज़ुर्गों ने सभी बच्चों को अपनी ज़िंदगी के हंसी मजाक के किस्से सुनाए और उनका खूब मनोरंजन किया। उन्होंने कहा, इस अंदाज की होली सदा याद रहेगी। बच्चों ने भी बुज़ुर्गों को गीत, कविता के साथ नृत्य गान करके खूब आनंदित किया। नृत्य यानी डांस और आनंदित करना यानी खुश करना। आज वृद्ध आश्रम का माहौल ऐसा था जैसा आज तक यहाँ कभी नहीं देखा गया। बचपन और बुढ़ापा आज एक मंच पर बैठकर खूब मस्ती कर रहे थे। मंच कहते हैं स्टेज को। एक बुजुर्ग ने कहा, बच्चों ने आज हमें खुशी के वे पल दिए हैं जो हमारे अपनों ने हमसे कब के छीन लिए थे। ये बच्चे समझदार और अच्छी सोच रखने वाले इंसान हैं। बच्चों के ये लौ जलती रहनी चाहिए। यह अब आप लोगों की जिम्मेदारी है। यही वो लौ है जो आने वाले वक्त में ऐसी संस्कारवान पीढ़ी का निर्माण करेगी जो इन वृद्ध आश्रमों को भरने से रोक पाएगी। संस्कारवान यानी तहजीब याफ्ता और वृद्ध आश्रम को तहजीब याफ्ता कौम ही रोक सकती है। बुज़ुर्ग अपनी अंतिम सांस को अपनों के साथ इसी तरह से हंसी खुशी गुजार पाएंगे। बुज़ुर्ग की बा, बातों को सभी बच्चों ने गांठ बांध लिया। उन्होंने मन ही मन अपने आप से ऐसे समाज का निर्माण का वादा कर लिया था जहां बुज़ुर्गों के साथ पूरा न्याय हो सकेगा। न्याय कहते हैं इंसाफ को। और वे अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन अपनों के साथ हंसी खुशी बिता सकेंगे। शाम होने को थी। अब बच्चों ने घर वापसी के लिए बुज़ुर्गों से आज्ञा मांगी। आज्ञा मांगना यानी इजाज़त मांगना। बुज़ुर्गों ने सोचा न था कि खुशी के ये पल इतनी जल्दी बीत जाएंगे, लेकिन समय काफ़ी हो चुका था। समय यानी वक्त।
वे अब उनको ज़्यादा समय तक नहीं रोक सकते थे। जाने से पहले बुज़ुर्गों ने सब बच्चों को कॉपी और पेन भेंट किए। भेंट करना यानी तोहफा देना। बच्चे फूले न समाये। बच्चे वृद्ध आश्रम के गेट से बाहर निकल रहे थे। उन्हें जाते देख बुज़ुर्गों की आंखें भरती जा रही थी। वे इन नन्हे फरिश्तों का तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रहे थे। गैर होते हुए भी उन्हें अपनों सा प्यार, ढेर सारी खुशियाँ दी। बच्चे मस्ती में नाचते गाते जब अपनी बस्ती में पहुँचे तो सभी मोहल्ले वासियों ने शालिनी और उसकी टीम का तालियों के साथ ज़ोरदार स्वागत किया। वे अपने बच्चों द्वारा किए गए इस नेक कार्य पर गर्व महसूस कर रहे थे। गर्व महसूस करना यानी फ़ख्र महसूस करना। सचमुच यह एक नए प्रकार की होली थी, जो एक सकारात्मक सोच के साथ संपन्न हुई। यानी बच्चों ने जो होली मनाई वो सचमुच एक नई किस्म की होली थी। बच्चों ने उसमें रंग ना खेलते हुए वृद्ध आश्रम के बूढ़ों के साथ, बुज़ुर्गों के साथ वो होली मनाई। इससे क्या होगा, लोगों में सकारात्मक सोच के साथ संपन्न सकारात्मक सोच पैदा होगी।